देखिए आज हम आपको छोटा भीतरी माइक्रो मीटर, इसमाल माइक्रो मीटर के बारे में आज हम आपको समझाएंगे इसमाल माइक्रो मीटर का कहा कहा पर प्रियोग करते हैं और कैसे प्रियोग करते हैं दीखिए इसके द्वारा भीतरी माइक्रो मीटर की परिसुत्ता चेक करने के लिए इसे एक निस्चित पाठ थ्यांक तक खोल करके आउट साइड माइक्रो मीटर की सहता से चेक कर देना चाहिए बीतरी माइक्रोमीटर को एक इसे निस्चित पर ठैंग तक खोल करके इसका बीतरी माइक्रोमीटर को चेक कर लेना चाहिए यदि दोनों माइक्रोमीटर का पर ठैंग एक समान होतो बीतरी माइक्रोमीटर परिसुद तथा ठीक होता है यदि दोनों का पाठ्यांक एक समान हो तो भीतरे माइक्रो मीटर का पाठ्यांक या ठीक है इसके लाव हम देखते हैं फिर इसमें क्या-क्या सावधानिया होती है माइक्रो मीटर में काम करते समाएं इसमें कौन-कौन सी सावधानिया बरतनी चाहिए सावधानिया साधानिया, नमबर एग, नमबर एग में साधानिया देखे, माइक्रो मीटर को पाठ्यांग लेने से पहले, माइक्रो मीटर का पाठ्यांग लेने से पहले, उसकी सूनित रूटी को चेक करने, इसके बाद में ही किसी वस्तु का पाठ्यांग नोट करे, किसी वस्तु की मोटा क्याइब याद करें फिर आपका दूसरा हता है माइक्वो मीटर को कभी भी करता ना हो जाफ़ों के साथ में माइक्वो मीटर को कभी भी कटिंग तूल के साथ में नहीं रखना चाहिए काम करने के बाद इसे smooth मुलायम कपड़े से पोच करके, सास करके फिर जो इसका बाग सोता है उसमें सुरच्छित रख देना चाहिए फिर आपका आता है नमबर तीन, इसका प्रियोग कभी कभी घूमते हुए कारिखन, इसका प्रियोग कभी जैसे आप डिल मसीन में या लिथ मसीन में जो पार्ट ऐसे घूम रहा है, घूमते हुए पार्ट पर कभी भी इसका प्रियोग नाप लेने के लिए नहीं करना क्योंकि यदि पार्ट ऐसे घूम राए किसी मसीन में और उसमें इसे नाप लेंगे तो सहीम आप नहीं ले पाएंगे, घूमते होगे पार्ट पर कभी भी इसका प्रियोग ना करें, फिर आपका आता है माइक्रो मीटर का प्रियोग हमेशा रैचिटी स्टाप की सहाथा से ही करना चाहिए, जो आपका रैचिटी स्टाप है उसकी सहाथा से ही इसका प्रियोग करना चाहिए, नमबर पाँच पर आता है कार समाप्त करने के परस्चाप माइक्रो मीटर को अच्छी तरीके से साफ करके रखना चाहिए, यदि आपका कारिक खतम हो गया है, कारिक सुरू कोई भी पाढ़ ना लगा रहा है, गंदा ना लगा रहा है, जिससे की आपका माइक्रो मीटर खरा हो जाए, फिर देखते हैं छोटा वित्रा वितरी माइक्रो मीटर, इस प्रकार के माइक्रो मीटर में, सिलीव या बैरल, सिलीव या बैरल, थिम्बल आउट साइड माइक्रो होते हैं लेकिन एन्विल और इस्पेंडल इसके एन्विल और जो इस्पेंडल होते हैं इस्पेंडल के स्थान बर बनियर कैडिफर्स की तरह जबड़े होते हैं यह जो इसके जबड़े होते हैं यह बनियर कैडिफर्स की थरीके इसके जबड़े होते हैं फिर इसके या बैरल होता है वो इसके वीप्रीद दिशा में पढ़ा जाता है जिससे की सलाटों की माप लेने के लिए किया जाता इसका प्रियोग छोटे छोटे छेदों या सलाटों के जैसे आफ यह छेद बना हुआ है यह इस तरही के से छेदा छोटे छोटे छेदों या स्लाटों के माप लेने जैसे यह खांचा बना हुआ तो यह हमारा खांचा आए बीच का इसकी गहराई माप लेने के लिए इसका प्रियोग किया जाता है जो छोटा माइक्रोमीटर है इसका प्रियोग छोटे छोटे सलागों या छोटे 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 छेदों का माप लेने के लिए इसका प्रियोग किया जाता है मिर्टिक प्लाणी में इस प्रकार के माइक्रोमीटर में कम से कम पाँच एमेम ब्यास के छेदों को छेख करने के लिए इसका प्रियोग किया जाता है इस प्रकार माइक्रोमीटर में 5-25 और 50-50 और 50-75 तक अधिकताम 1 इंच तक माप ले सकते हैं इस प्रकार माइक्रोमीटर 0.200 इंच से 1 इंच से 2 इंच से 3 इंच तक इस से माप ली जा सकती है फिर आप का आता है बनियर माइक्रोमीटर में अंतर बनियर कैलिपर और माइक्रोमीटर में अंतर बनियर कैलिपर और माइक्रोमीटर में अंतर देखिए अब हम आपको बनियर कैलिपर और माइक्रोमीटर में अंतर के बारे में बता रहे हैं बनियर कैलिपर और माइक्रोमीटर के अंतर के बारे में अंतर बनियर कैलिपर और माइक्रोमीटर में अंतर बनियर कैलिपर के द्वारे माइक्रोमीटर में अंतर के द्वारा भीतरी तथा गहराई की माप ले शकते हैं बनियर कैली पर दोरा मिल्टिक वबिटिस दोनों प्रकार की माप ले सकते हैं बनियर कैली पर के दोरा अधिक्तम रेंज तक जाब को माप ले सकते हैं जैसे 0-300 mm तक अधवा 0-12 इंज तक देखिए बनियर कैली पर पढ़ने के लिए बहुत अधिक अभ्यास की आशकता होती है मिल्टिक पद्दत में इसका अलबत मांग बनियर कैली पर का मिल्टिक पद्दत में इसका अभ्यास 0.02 mm होता है बनियर कैली पर की साथथा से पूर्व परिसुद माप नहीं ले सकते हैं देखिए फिर इसके बाद आपका था है माइक्र मीटर ये आपका माइक्र मीटर में देखिए क्या होता है इसमें भीतरी बाहरी तठा गहराई की माप के लिए अलग-अलग प्रकार के माइक्रो मीटर की आ सकता होती है बनियर कैली परसे से तीनों मापे एक ही टूर्स से ली जा सकती है और ये आपका जो माइक्रो मीटर होता है इसके लिए आपके बाहरी माप लेने के लिए अंदूरी माप लेने के लिए और अलग-अलग माप लेने के लिए अलग-अलग माप माप की आ सकता होती है बनियर कैली परसे में ऐसा नहीं होता उसमें बाहरी माप लेने, अंदूरी माप, गहराई माप लेने के लिए एक ही बनियर कैली परसे से तीनों माप ले सकते हैं परंदु माइक्रोमीटर के द्वारा अलग-अलग मापों के लिए अलग-अलग माइक्रोमीटर का प्रियोग करना पड़ता है इसमें मिर्टिक बिटिस माप लेने के लिए अलग-अलग माइक्रोमीटरों की आसित्ता होती है बनियर केलिपरसे के द्वारा मिर्टिक और बिटिस दोनों ही मापे बनियर एक ही टूल से ली जा सकते हैं परन्दु माइक्रो मीटर के हैं माइक्रो मीटर से बिटिस वाला अलग माइक्रो मीटर होता है और मिर्टिक वाला अलग माइक्रो मीटर होता है माइक्रो मीटर के द्वारा 300 mm तक माप लेने के लिए 12 माइक्रो मीटरों की अवसेक्ता होती है माइक्रो मीटर के पर्ठैंग को पढ़ने में आसानी रहती है जो माइक्रो मीटर होता है इसका पर्ठैंग पढ़ने में आसानी होती है मिर्टिक पद्धत में इसका अलपतमांग 0.01 mm होता है माइक्रो मीटर के द्वारा परिसुत दमाब ले सकते हैं जो हमारा माइक्रो मीटर होता है इसके द्वारा परिसुत दमाब ले सकते हैं और आगे हम आपको कल पढ़ाएंगे धातुयों तथा उस्मा उपचार के बारे में कल हम आपको बढ़ाएंगे धातुयों तथा उस्मा उपचार के बारे में देखिए आज हम आपको पढ़ाएंगे धातुयों तथा उस्मा उपचार धात का परचे धात किस प्रकार से हमें प्राथ होता है धात वे एक खनिश पदार्थ होता है जो खानों या आयसकों से आयसकों के रूप में निकाला जाता है और तयार किया जाता है धात का होता है जैसे ये एक खनिश पदार्थ होता है जो खानों से आयसकों के रूप में न निकाला जाता है। और तयार किया जाता है। जैसलिगोए खीकहा, बीजेबीचा बटम को innovative लाइन अददोय खिलिए मानुरा है। इसको गरम किया जाता, उस माउप चार गया था, इसमें नेट टीटेमेंट किया जाता, फिर देखिए इसको पीटने या उपर गिराने पर एक विसेश प्रकार की जहंगार की आवाज आती है, जब हम लोगा को आगी में गलाते हैं, गलाने के बाद पीटते हैं, पीटने के बात का हुता है, जो फंडा करते हैं, तो जिब उसमें मारते हैं, दूसमें विशेज परकार की आवाज आती है, जैसे ऊपर से नीचे छोड़ देते हैं, तो खंड की आवाज आती है तो गावता है कि इसमें एक प्रकार की आवाज भी आती है धातूं का मुख्यूरूप से उप्योग इंजिनिरियन का जोजेत हमारी धातूंगे होती है इनका मुख्यूरूप से इंजिनिरियरिंग कारियों में रेडियो, टेलीग्राम, टेलीफोन, विद्धूत का सामान, सथसक्त उत्पन करने वाली मसीनों पुल, हवाई जहाज, मोटर गारे तथा रेलवे इंजनाद बनाने के लिए किया जाता है बगैर लोहा के कोई भी कार या कोई भी मसीन या रेल की पटरी या रेल के डिब्बे ऐसा कोई पार्ट नहीं है जो की बिना लोहे के तैयार हो जाए मनुस्य के जीमन में लोहा, बहुत अत्यंत, कोई भी गाड़ी या कोई भी बाहान बगए लोहे के तैयार नहीं हो सकता है फिर धात्मों के गुण देखिए, जैसे मनुस्य के अपने अपने गुण होते हैं हर जीव जन्तु के गुण होते हैं, उसी प्रकार से धात्मों के गुण होते हैं धात्मों के गुण देखिए, कौन-कौन से इन में गुण होते हैं धात्मों में तीन प्रकार के गुण पाए जाते हैं नमबर एक भौति गुण होता है नमबर दो होता है या अंतरे गुर्ड नमबर तीन होता है रासानी गुर्ड नमबर तीन होता है रासानी गुर्ड देखिए फिर हमारा भौतिक गुर्ड के अंतरकत क्या पाया जाता है भौतिक गुर्ड ये हमारा भौतिक गुर्ड है भौतिक गुर्ड में ये गुर्ड प् धात में पाए जाते हैं, तो इसमें देखिए क्या कह रहा है धात के बारे में, अलग प्रतेक धात का प्राक्तिक रूप से धात में पाए जाते हैं, ये गुण धात में इस धाई रूप से पाए जाते हैं, जो ये गुण होते हैं, भौतिक धात में इस धाई रूप से पाए जाते हैं और इस गुण के कारण धात को देख कर और छो करके मानूब कर सकते हैं जो हमारी धात हुआ है उसको हम देख करके पता चलता है कि ये कौन सा लोहा है सोना है कि कोईला है कि चांदी है उसको हम प्रातिकी भौतिक गुण के अमसार ही उसको हम देख सकते हैं कि ये कौ में लिखी तो गुड़ होते हैं किसका कैसा रंग लाल होता है कि पीला होता है सफेद होता है तो इसके लोहा के रंग के बारे में बताया गया है इसका रंग किस प्रकार का होता है यह आपको रंग दिया हुआ है इसके बारे में बताते हैं कि लोहा का रंग कैसा होता है प्रत थादु का अपना अलग अलग प्रकार का रंग होता है। उसी प्रकार लोहा रंग भी skulle काले प्रकार नहीं होता है। कासा होता है, ताबा होता है, लोगा होता है, तो इससे हमें अलग-अलग प्रकार के थाथु पैचाने में कोई दिक्कत नहीं होता है, पीला हुआ तो हमारा ताबा है, तो ऐसे ही हमें तुरंद पता चल जाता है, काली रंग का है, तो हमारा लोगा होता है, उसी प्रकार से आ जाता है सफेद है तो हमारा चान्दी है और आपका जो पीला है तो हमारा सोना है इसी प्रकार से आप कहता है भार जो इसका भार होता है सबसे ज्यादा भार है तब हमें कैसे पता चल जाता है प्रतेख धात का उसका आयतन के अंसार निश्चित भार भी होता है जो हमारा भार होता है जितना उसका आइथन बढ़ता है उसी हिसाब से उसका भार भी होता है तो आइथन के अंदार ही हम भार पता लग जाता है कि हमारा कौन सा ये धातु है और किस चीज का है फिर देखिए आपका जैसे अलग लग धातुं का अलग लग भार होता है धातु का भार प्रति वाइसे भारी होता है और जो हमारा इलमोनियम है फिर देखिए हमारा आता है सनरचना सनरचना में धातों को तोड़ कर देखा जाए तो उनके अंदर की बनावत अलग-अलग होती जैसे इस पास्त की हांत्रीः सनरचना बनावत रेबलर ढलबानोहेगी क्रिष्टली और पिटवा लोहे की पार्स को होती है जब उनको तोड़ते हैं तो तोड़ने से पता चल जाता है उनके अंदर जो कड़ होते हैं वो चम्तार से पता चल जाता है कि हमारा धा धलवा है कि हमारा पिटवा लोहा है कि हमारा लोगा किस प्रकार से है फिर आपका आता चालक्ता देखें चालक्ता के बारे में बताते हैं क्या होता है धात का वो गुण जिसके कारण उसमा बिद्दूत उसके एक इस्थान से दूसरे इस्थान तर पहुंचती है अच्छा लगता जैसे आप लोगे के सरिया को इतना आगे में आग में इसको टालेंगे तो पहुंचती है उससे चालक्ता का गुण कहते हैं और जिन धात्मों में उसमा बिद्दूत का प्रवा एक इस्थान से दूसरे इस्थान नहीं होता है उन्हें कुछालक कहते हैं सभी धात्मों में चालक्ता का गुण की सुचालक्ता होता है एक इस्थान से दूसरे इस्थान नहीं होता है उसमा का प्रवा पहुंचना ही चालक्ता हमारा कहलाता है उसमा की सुचालक होती है फिर आपका आता है चुमकता किस के अंदर गvine देखी चुंमक धात के अंदर गरत선 क्या आथा आपका कि इसमें का होता है सबी धातों में धात को वो कुर्ण जिसके कारां एक equally छुमक धात को अपनई OR खीरता है देखे जैसे लोगां का चुम्मक तो होता है लोगां का छोटा सभी कड़ पड़ा होगा तो चुम्मक उसको अपनी ओर आकरसित करता है उसे चुम्मक ता कहलाते है इसे पता लगता है कि किसी भी लव धातु तथा कौन सी धातु अलव धातु है जग चुम्मक अपनी ओर खिचता है जैसे अलमोनियम का अपनी ओर नहीं खिचता है क्योंकि अलमोनियम में लोहे के कड़ नहीं पाय जाते हैं तो इससे पता चल जाता है कौन सी धातु लव है और कौन सी धातु अलव है फिर इसके बाद हमारा आता है गलनिता, गलाना, इसी भी धात को बेकार पड़े हुए सामान को गलाना, जब लोगार को गला करके दूसरे रूप में ढाला जाता है, तो इसे हमारा गलनिता आता है, धात को अकुर जिसके काराण प्रते खोंस धात उनिस्टित आपमान तक गर जाता हो जाएगा, तो पानी के रूप में ढल जाएगा, पानी के रूप में ढल जाता है, जिस प्रकार से सुनार, किसी आपूसरा को गला करके उसको दूसरा रूप परिवर्तन करते हैं, उसी प्रकार से हमारा लोगा भी होता है, जिसको रूप परिवर्तन किया जाता है, जब ये बेकार हो जाता है, बेकार होने के बाद इसको बठी में गराते हैं, अब गराने के बाद ये पानी के रूप में तयार हो जाता है, ठंडे करने पर इसको एक कोई दूसर ने, इसको एक नया रूप देते हैं, यही हमारा गलनिता कहलाता है, जैसे तामे का 1080 सेंटिग् होता है और 1250 सेंटी वे पिटवा लोगा गलनांक होता है तसा 16 होता है उसी प्रकार हल का गलनांक निस्चित होता है कि लोगा कितना होता है और पिटवा लोगा कितना होता है धलवा लोगा कितना होता है चादी कितना होता है उसी प्रकार से हर का अलग अलग प्रकार से उसका गलिनिता का थाकमान दिया रहता है उसी साथ से उसको गराते हैं जिसे की कौन रुप से फिर दूसरा बनाने के लिए तयार करते हैं फिर हम आपको कल बनाएंगे यांत्री गुन इनके यांत्री गुन क्या क्या होते हैं